नमस्ते दोस्तों, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम ठुसी डिजाइन मुहूर्तमणि मंगलसूत्र बनाने वाले हैं। इसको बनाने के लिए क्या क्या लगता है ये देखते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने काले प्लेन मोती लिए हैं, तीन नंबर साइज़ के, लगभग तीन एम एम के। ग्यारह नंबर की सुई लिया है, दो सुई लिए हैं मैंने। इसे मंगलसूत्र गूंथने वाली सुई भी कह सकते हैं। स्क्रू लिया है, नायलॉन का धागा लिया है, प्लेन गोल्ड के मोती लिए हैं जो एक ग्राम में बीस आते हैं, और फुटबॉल डिजाइन वाले बड़े साइज का गोल्ड का मोती लिया लगभग आठ एम एम का। इंच टेप, लाइटर और कैंची लिया है। सबसे पहले हम इंच टेप की सहायता से धागे को माप लेंगे। एक मीटर तक धागा माप लिया मैंने। अब इंच टेप को साइड में कर देंगे और उसी धागे की सहायता से एक और मीटर ले लेंगे और इसको अब रील में से कट करके अलग कर लेंगे। इस तरह से हमें दो मीटर का एक धागा लेना है और इसको दोहरा फोल्ड हो जाएगा ये। और, और एक धागा लेना है हमें दो मीटर का। दो धागे लेने हैं दो दो मीटर के। जिधर आखिरी छोर आएगा, जिधर कटा हुआ भाग आएगा, उधर हम एक टेम्प्रोरी ऐसे ही गांठ लगा लेंगे। और जहाँ बीचों बीच भाग आएगा ना, यहाँ पे अब हम दोनों सुइयों को दोनों धागों में बांधेंगे, नायलॉन के धागों में। तो दो नायलॉन के जो धागे हैं ना, उसके बीचों बीच सुई के धागे को डाल के और बंधने के जैसे आपस में बांध लेंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं। मेरे बताने के हिसाब से ना समझ में आए तो आप देख के भी समझ सकते हैं। इस तरह से हमें बांध लेना है दोनों सुइयों को दोनों धागों में अलग-अलग, इस तरह से। और उसके बाद हमें गूंथना स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे मैंने बांध लिया दोनों सुइयों को। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे डिज़ाइन बनाएंगे। तो हमें क्या करना है ना, सबसे पहले डिज़ाइन बना लेना है हमें, और तब उसके बाद से हमें काले मोती डालने हैं। वो आपको आगे समझ में आ जाएगा कि मैं क्या बता रही हूँ। सबसे पहले मैंने दोनों सुइयों को एक साथ करके एक गोल्ड का मोती डाल लिया। अब दोनों सुइयों को अलग-अलग कर लिया और एक सुई में एक काला मोती और एक गोल्ड का एक काला मोती डाला। फिर दूसरे सुई में भी इसी तरह से हमें एक काला, एक गोल्ड का मोती, एक काला मोती डाल लेना है। और फिर यहाँ पे अब हम क्या करेंगे कि एक साइड की सुई में एक गोल्ड का मोती डालेंगे और दूसरे साइड की सुई को उस गोल्ड के मोती में से ऊपर से नीचे की तरफ पास कर लेंगे। और पास करते टाइम हमें ये ध्यान रखना है कि धागा छेद के ना निकले और इसको खींच के नीचे की तरफ बिठा लेना है, मोतियों के पास कर लेना है। फिर से अब हम दोनों सुइयों में एक काला, एक गोल्ड, एक काला मोती डाल लेंगे दोनों सुइयों में अलग-अलग। और फिर एक सुई में एक गोल्ड का मोती डालेंगे और दूसरे सुई को उस गोल्ड के मोती में से पास कर लेंगे। इस तरह से ऊपर से नीचे की तरफ निकाल लेना है। ऐसे मैंने उंगली में चुटकी की सहायता से धागे को फंसा लिया और इस तरह से दबा के धागा को रखा और दूसरे साइड की सुई को उसमें से पास कर लिया। इस तरीके से करने से ना उसमें धागा छेद के नहीं निकलता है सुई, तो फंसता नहीं है, अच्छे से आसानी से हो जाता है। इसलिए मैं ऐसा करके दिखाती हूँ। अब दोनों सुइयों में फिर से एक काला, एक गोल्ड का मोती, एक काला मोती डाल लेना है अलग-अलग करके। अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि दोनों सुई को एक साथ कर लेना है और फिर एक गोल्ड का मोती डाल लेना है। अगर आपका गोल्ड का मोती एक साथ दोनों सुइयों में नहीं जा रहा है तो पहले एक सुई में डालिए और दूसरे सुई को फिर नीचे से ऊपर की तरफ निकाल लीजिए। इस तरह से दोनों सुई में एक साथ हो जाएगा मोती।
अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि दोनों सुइयों को एक साथ करके ये जो फुटबॉल डिज़ाइन का गोल्ड का मोती है ना, उसे डाल लेना है। और फिर यहाँ पे फिर से अब हम दोनों सुइयों को एक साथ करके ही एक गोल्ड का मोती डालेंगे, जो छोटे साइज़ का लिया है, जो एक ग्राम में बीस आते हैं ना, वो वाले हैं गोल्ड के मोती। तो इस तरीके से। और फिर यहाँ पे जैसे एक साइड का डिज़ाइन बनाया है ना पहले साइड का, उसी तरह से दूसरे साइड का भी यहाँ पे डिज़ाइन बना लेंगे। जो यहाँ पे ठूसी टाइप का डिज़ाइन बन रहा है ना, वैसे ही बना लेना है हमें। इस डिज़ाइन को बनाने में हमें 26 गोल्ड के मोती लगने वाले हैं और एक फुटबॉल डिज़ाइन का गोल्ड का मोती जो बीच में मैंने डाला है, बड़े साइज़ का फुटबॉल डिज़ाइन का गोल्ड का मोती है। और इस तरह से जो फुटबॉल डिज़ाइन का गोल्ड का मोती है ना, उसके एक साइड में तेरह ये छोटे वाले गोल्ड के मोती लगे हैं और दूसरे साइड में तेरह ये छोटे वाले गोल्ड के मोती लगे हैं। सब मिला के हमें छब्बीस लगने वाले हैं मोती। ये हमारा डिज़ाइन बनके तैयार हो गया। अब हम काले वाले मोती डाल लेंगे। तो इन सारे मोतियों को अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे ताकि इनमें गैप ना रहे ज़्यादा, नहीं तो अच्छा नहीं दिखेगा, ज़्यादा धागा दिखने लगेगा वैसे। तो अब क्या करेंगे कि दोनों सुइयों को अलग अलग कर लेंगे और ये काले वाले मोती डाल लेंगे इन सुइयों में। मैंने अपने गर्दन के माप के हिसाब से इन काले वाले मोतियों को साढ़े चार इंच तक रखा है। आप क्या करिए ना, सबसे पहले जो ये गोल्ड के मोतियों का ठुसी वाला डिज़ाइन बनाया है ना, मुहूर्तमणि का ये डिज़ाइन, उसको अपने गर्दन के आगे की तरफ के बीचों बीच भाग पे रखिए और जो प्लेन धागा है ना नायलॉन का, उसको पीछे तक ले जाइए। ऐसे दोनों तरफ से हाथ से पकड़ के, एक हाथ से बीच में पकड़ के रखिए और पीछे एक हाथ से पकड़ लीजिए। और जहाँ पे स्क्रू लगाते हैं ना, वहाँ तक माप लीजिए कि कितना प्लेन धागा आ रहा है, उसकी उतना आप काले वाले मोती डाल लीजिए। इस तरह से आप अपने गर्दन का माप ले लेंगी। दोनों साइड में ऐसे ही करिए। तो पहले डिज़ाइन बना लीजिए बीचों बीच भाग में और फिर उसके बाद एक साइड में काला वाला मोती डाल के और स्क्रू डाल के और गांठ लगा लीजिए, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही। पहले मैंने साढ़े चार इंच तक रखा है क्योंकि मेरा गर्दन का माप साढ़े चार इंच तक है, डिज़ाइन बनाने के बाद साढ़े चार इंच तक। दोनों लड़ियों में साढ़े चार चार इंच तक काला वाला मोती डालने के बाद मैंने दोनों सुइयों को एक साथ करके स्क्रू का एक भाग डाला, फिर एक छोटा मोती डाला और फिर गांठ लगा लिया। आप देख सकते हैं किस तरह से किया। और सेम उसी तरीके से आप दूसरे साइड में कर लेंगे। तो मोतियों को अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे, ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए जैसा मैं कर रही हूँ। तो यहाँ इस साइड में भी दो दो धागे की एक एक लड़ी बना लेंगे, जिसमें हमें मोती को पिरोना है, काले वाले मोती को। तो शुरू शुरू में मैंने एक टेम्प्रोरी गांठ लगाया था, उसको कट कर लिया है। और यहाँ पे अब हम क्या करेंगे ना कि सुई में पहले मैंने ये सिलाई वाला धागा डाला था, उसे निकाल लिया, क्योंकि यहाँ पे हमें डायरेक्ट नायलॉन वाले धागे को पिरोना है सुई में। तो यहाँ पे क्या करना है कि एक धागा लेना है और सुई में इस तरह से डाल लेना है ये आसानी से चला जाएगा। दो धागे एक साथ नहीं जाएंगे, तो इसलिए मैं ऐसा कर रही हूँ कि एक धागा ले रही हूँ, थोड़ा सा गीला करके उसको सुई में पिरो लिया, फिर उसको थोड़ा सा नीचे चुटकी की सहायता से खींच लिया, इस तरह से आप देख सकते हैं। और फिर इसी तरीके से अब दूसरे धागे को ऊपर जो भाग दिखने लगेगा, छेद दिखने लगेगा ना, उसमें थोड़ा सा गीला करके इस धागे को डाल देना है। ये आसानी से चला जाएगा। और डालने के बाद इसको धीरे से खींच लेंगे इस इस साइड में। और हमेशा ध्यान रखना है कि एक ही तरफ से दोनों धागे धागे को डालना है। ये नहीं कि एक धागा एक साइड से डाल लिया, दू, दूसरा धागा दूसरे साइड से, तो इस तरह से फंस जाएगा। इस तरह से नहीं, एक साइड से ही डाल लेना है। अब यहाँ पे मैं गूँथ रही हूँ, तो यहाँ भी साढ़े चार चार इंच तक दोनों लड़ियों में काले वाले मोतियों को डाल लेना है। ये गर्दन के माप के हिसाब से मैं कर रही हूँ। अब दोनों सुई को एक साथ करके स्क्रू का दूसरा भाग डाल लेंगे और उसमें एक छोटा सा मोती डाल ले रही हूँ, ताकि जब गांठ लगाऊँ ना तो ये गांठ से रख के खींच के खुले ना। ये बहुत ही प्यारा और सुंदर डिज़ाइन है और एकदम आसानी से आप घर पे बना लेंगे। और हाँ, आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि अगर हो सके तो नायलॉन का धागा ही यूज़ करिए, कोई दूसरा धागा मत यूज करिए, सिलाई वाला धागा नहीं, नहीं तो वो टूट जाएगा। एक दो फ्रेंड्स का सवाल आया था कि मैंने ये बहुत मेहनत से बनाया डिज़ाइन और धागा तुरंत टूट गया, तो ये नायलॉन का धागा जल्दी टूटता नहीं है। ये शायद एक साल डेढ़ साल में ही टूटता है। अगर डेली आप पहन रहे हैं, डेली भी नहाने के बाद भीग रहा है तभी भी जल्दी टूटता नहीं है। इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा मंगलसूत्र बन के तैयार हो गया। मुहूर्तमणि ठुसी डिज़ाइन मंगलसूत्र, ये शॉर्ट मंगलसूत्र है। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही सुंदर सुंदर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।